Hello Dear Sagittarius, Sagittarius unique dhanuran si message got triple Azen the diṭeiro से तो आज हम Sagittarius unique dhanuran si ki jernal love reading करेंगे general है तो match हो भी सकती है नाई भी हो सकती है जिस पर जितनी match होती प्लीज आप accept कर सकते हैं अगर आप personal reading जाते हैं तो निचे description box में details दींगे हैं वहाँ जाकर शेकिजिएगा कोई भी confusion डाउट होने पर WhatsApp message के जिर्यापन से clear कर सकते हैं और एक reading एक से लेकर 7 अगस्तक के लिए भी clear निसापता एक reading होगी तो इसमें सबसे पहले हम देखेंगे Sagittarius जो आपके person है उनकी आपके परती feelings क्या है वो आपसे क्या चाते हैं फिर देखेंगे आपकी feelings क्या आप क्या चाते है outcome क्या रहेगा और guidance क्या रहेगे तो चलिए Sagittarius देख लेते हैं आपके person की current feelings क्या है right now The Magician King of Cups Page of Cups Sagittarius जो आपके person है उनको feel हो रहा है कि इस रिस्ते में कोई mind game कोई manipulation नहीं होना चाहिए जिससे उनकी ego heart हो तो एक दुसरे से मापी मांगना चाहते हैं एक दुसरे को माप करना चाहते हैं उनको लगता कि सामने वाला आप माप भी नहीं करता तो दिल से माप करते वे उन्हें आगे बढ़ना चाहिए ताकि उनकी जो भी दिली तमना जो manifestation वा पूरी हो सके और एक दुसरे से को माप करते वे मापी मांगते वे आगे एक नए सिरे से एक beginning एक शुरुवात करने चाहिए energy in mature हो सकती नहीं हो सकती है age difference हो सकता है लेकिन अगर young energy के साथ मिलकर आगे बढ़ेंगे तो जो भी क्योंकि यह जो card बता रहा है कि यहां मैसुस हो रहा है कि यह तो आप divorce ही है या divorce होने वाला है या सामने वाला divorce ही है या कुछ separated हो सकते हैं तो कुछ तो ऐसा है कि जो age difference है लेकिन अगर क्योंकि दोनों तरप से करके जो obstacle बादाएं दिक्कतें आते भी हैं तो समय के साथ वो धीरे-दीरे करके खतम होती जाएंगी और प्यार और प्रेम बढ़ेगा और ये रिस्ता लोंग लाइफ हो सकता है लोंग टम रिस्ता ये हो सकता है तो ऐसा आप फिल कर रहे हैं आप मैसुस कर रहे कि इस रिस्त वो आप से क्या चाहते हैं सेजिटेरियस आपके परसन आप से क्या चाहते हैं Four of Cups, Queen of Swords and the High Priestess and the Devil तो सेजिटेरियस जो आपके परसन है अभी वो चाहते हैं कि इस रिस्ते में जो अनकंट्रोल कंट्रोल है उसको खतम करना चाहिए पेसेंटले चीजों को हैंडल करना चाहिए जैसे तैसे करके भी इस रिस्ते को आगे बढ़ाने की कोशिश करने चाहिए और अगर प्रैक्टिकालिटी को बढ़ाएंगे, खुद को स्ट्रोंग करेंगे, मजबूत करेंगे, अपनी विलिंग पावर को बढ़ाएंगे तो दीरे दीरे करके अगर कोशिश करेंगे तो रिस्तों में सुधार हो सकता है, जो भी इसमें लस्ट अडिक्शन है, जो भी गैमलिंग, स्मॉकिंग, ड्रेंकिंग, नेगेटिव लोगों में बैठना, उन चीजों को छोड़ देते हैं और पेसेंटली चीजों को चुपी और खामशी के साथ अपनी विस्टम नौलेज गेन करते हैं, हिलिंग, मेडिजेशन, योगा एक्सरसाइज करते हैं और सही वक्त आने पर, सही समय आने पर ही इसमें आगे बढ़ते हैं, एक्शन लेते हैं, बिगिनिंग और शिरुवात करते हैं, तो जो भी जिस चीज के लिए भी वो सैड बैठे हैं, उदास बैठे हैं, हाला कि उनके पास और ओपर्चुनेटी भी हो सकती है, मिल रही है, लेकिन जो वो है कि वो सिर्फ और सिर्फ दूसरे के बारे में सोची ने सकते हैं, उन्हें वही परसन अपनी लाइप म चाहिए तो इसलिए वो चाहते हैं कि बजाए के sad रहने के उदास रहने के negative रहने के positively चीजों को sadness को सोड़े और सोच विचार करके जो दोनों पक्षों के बारे में सोचें सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में ना सोचें डिटेच ना रहें, कॉल्ड ना रहें, सोच विचार करके इस रिस्ते में आगे बढ़े ताकि रिस्तों में सिधार हो सके, कलियर्टी आ सके और सही समय आने पर, सही बक्ताने पर इसमें धीरे दीरे करके एक beginning, एक शुरुआत की जा सके, action लिया जा सके और वो ये भी चाते हैं कि अगर नहीं चाते हैं कि ये रिस्ता आगे बढ़े, तो यूनिवर्जी आपको और opportunity भी दे रहे हैं, आप उसको accept कर सकते हैं, अगर आपको सही लगे तो ठीक है, दर्माईज आप उसको drop भी कर सकते हैं, तो वो ऐसा चाते हैं कि वो stress में ना रहे परेशानी और दुविदा में ना रहें, वो इस रिस्तिक के बारे में वो आगे बढ़े, यूनिवर्जी जो opportunity दे रहे हैं उसको accept करें, या फिर वो इस negativity से बाहर आते हुए healing yoga exercise करें, और धीरे धीरे करके इसमें action ले, सोच विचार करके आगे बढ़े, क्योंकि सिर्फ औ तो देख लेते हैं, Sagittarius, आप क्या महसूस कर रहे हैं अपने person के लिए, Ace of Cups, Three of Wands and Knight of Wands, Sagittarius, आप महसूस कर रहे हैं कि इस रिस्ते में काफी प्रेम है, काफी प्यार है, काफी सब कुछ है, लेकिन कोई commitment नहीं है, कोई इकरार नहीं, कोई ठैराव नहीं है, in and out की own end of किस्तिती बनी हुए है, यानि कि कहीं भी इसमें stability दिखाई नहीं दे रही है, ये cards बता रहा ह कि इसमे stability नहीं है, प्यार और मौबत है, आना जाना लगा हुआ है, तो आप महसूस कर रही है, कि यूनिवर्जी जो नहीं ideas, नहीं opportunity दे रही है, अच्छे ideas दे रही है, लग उनके साथ है, भाग्या उनके साथ है, तो उसको accept करते हुए, उसको आगे बढ़ा जाता है, उस आगे जाकर वही beginning वही शुरुवात एक brand new beginning बन सकती है, यानि कि रिस्ते में stability ला सकती है, और सही समय आने पर, सही वक्त आने पर, रिस्ता stable और कामियाब होगा, सही समय का weight और इंचजार करना है, आगे बढ़ना है, एक beginning एक शुरुवात करनी है, emotions में नहीं बहना है, तो ऐसा आप feel कर रहे हैं, ऐसा आप सोच रहे हैं, तो देखते हैं Sagittarius, आप अपने person से क्या चाते हैं, आप सही समय सही वक्त का weight और इंचार कर रहे हैं, कि दिरे दिरे करके दुख के बादल खतम होगे, अंधकार खतम होगा, और रिस्तों में सुधार होगा, एक beginning एक तो देख लेते हैं Sagittarius, आप अपने person से क्या चाते हैं, एक beginning एक शुरुआत चाते हैं, आप चाते हैं कि इसमें team energy team effort लगाए जाए, जितना किसी की मदद लेंगे, help लेंगे, या तो जहां आप job करते हैं, business करते हैं, या फिर अपने घर के member की, बड़े भाई बैन की, माब आपके जिसका भी spot ले सकते हैं, या जिसको आप अपना superior elder मानते हैं, उनकी मदद लेते हुए अगर आप इसमें आगे बढ़ते हैं, एक good news, good message लेकर अपने person की तरफ बढ़ते हैं, तो रिस्तों में सुधार होगा, आपकी जो भी जिस चीज के लिए manifestation कर रहे हैं, जो भी आपके दिली तमना आपकी विश्पूरी हो सकती है, आपके दिली तमना पूरी हो सकती है, तो ऐसा वो चाहते हैं, कि वो उनकी तरफ good news, good message लेकर आएं, या फिर हो सकता कि आप अपने परिवार और family का support लेते हुए, या जहां पर आप काम करते हैं, उनकी मदद लेते तो दिरे दिरे करके फिर से इस रिष्टे में beginning और शिरुवात होगी, और आपका जो रुकाव वारिस्ता है, जो जिसमें in and out की own end of किस्तिती है, फिर से प्यार बढ़ेगा और आपकी दिली तमना पूरी होगी, आपकी wishful फिल होगी, तो ऐसा आप चाहते हैं, कि आप सोच क्या रहेगा सैजी परसन के लिए, 10 of wands, 4 of pentacles, 4 of swords and strength, यूनिवर्जी आपको message देना चाहते हैं, क्योंकि इस रिष्टे में काफी overthinking, over control, over stress है, चीज़े समय के साथ, flow के साथ नहीं जा रही है, तो उन चीजों से बाहर निकलिए, overthinking, over control, over stress से बाहर निकलिए, समय के साथ, flow के साथ चलिए, और healing कीजिए, meditation कीजिए, थोड़ा सा break लेजिए, यूगा exercise कीजिए, universe में आस्ता लगाईए, विस्वास कीजिए, कुछ चीज़ें उन पर छोड़ दीजिए, ताकि समय के साथ, वक्त के साथ, उस negativity से आप बाहर निकल सकें, और नए सीरे से एक beginning एक शुरुआत हो सकें, और जो overthinking, over control, over stress है, उससे बाहर निकल सकें, समय के साथ, flow के साथ आगे बढ़ सकें, जो responsibilities, जो जिम्मेदारियां आपके लिए burden और बोज बन चुकी हैं, तो अगर courage, हिमत और सास के साथ, बिना give up करें, बिना हार माने, अपने अंदर का डर बाहर निकालते वे, हिमत करते वे आगे बढ़ेंगे, तो वही responsibilities, वही जिम्मेदारियां आपको आगे बढ़ने में मदद करेंगी, आपको stable करेंगी, एक नया mode, एक नई दिशा लेंगी, तो इसका outcome successful हो सकता है, लेकिन अभी आपको break लेने की जुरूरत है, रिस्ते को heal कीजिए, और yoga exercise कीजिए, थोड़ा सा rest और आराम कीजिए ताकि रिस्तों को आगे बढ़ने का मोका मिल सके, और नए सिरे से आप फिर से सोच विचार करके, इस negativity को खतम करते हुए, जो चीजे बादा है, रुकावटे दिक्कते दे रही हैं, नए सिरे से आगे बढ़ सकी, तो देख लेते हैं, यूनिवर्स की तरफ से क्या message या guidance हो सकती है, यूनिवर्सी गाइड किजिए, प्लीज, सैजी परसन के लिए क्या message या guidance है, 7 of pentacles, the sun and night of pentacles, तो यूनिवर्सी message देना चाहते हैं, guidance देना चाहते हैं, कि जो रिस्ता रुप चुका है, थाम एक दुसरे का वेट और इंज़ार कर रहे हैं तो अभी आप फिलाल अभी आप वेट और इंज़ार कीजिए एक नई विगनिंग एक नई शुरुवात कीजिए लेकिन सही समय आने का सही वक्त आने का फ्रूटफुल और काम्याब आने होने का वेट और इंज़ार कीजिए त कब good news आएगा, कब message आएगा, कब खुशियां वापस मिलेंगी, तो इस परिशाने से आप बाहर निकल सकें, और अगर आप beginning करते हैं, शुरुवात करते हैं, तो समय लगेगा, वक्त लगेगा, लेकिन धीरे धीरे करके जो रिस्ता रुख चुका है, थम चुका है, वो बढ़ेगा, stability आएगी, और रिस्ता अलाइन सा होगा, luxury आएगी, prosperity, सुक्समरिदी, खुशालिन, name और fame, सारे चीज़ें वापस से मिलेंगी, और अगर commitment वगरा देते हैं, तो फिर से के वो शादी करने के लिए ready या तयार हैं, तो शादी की जा सकती हैं, अगर already शादी कर चुके हैं, तो रिस्तों में सुधार होगा, रिस्ता रुकेगा, जो यानि के रिस्ता आगे बढ़ेगा, खुशियां आएंगी, पेसेंटली चीज़ों को हैंडल कीजिए, honesty, इमानदारी और loyalty के साथ, बिना किसी सलका पठेरा फेरी के, आगे बढ़ेगा, खुद खुश रहिए, दुसरों को खुश रखे ताकि रिस्तों में सुधार हो सके, और ये रिस्ता सूरज की तरह नेम और फेम के साथ आगे बढ़ सके, और जो आप wait और इंचार कर रहे हैं, सही समय आने पर, सही बगत आने पर fruitful हो सके, घर बनना कर बसना, stability, खुशाली, नेम और फेम, सारी सीज़े वापस से आ सके, तो अभी आपको wait और इंचार करना है, एक beginning एक शुरुवात करनी है, और फिर wait और इंचार करना है, सही समय आने का, सही बगत आने का, तो दीरे दीरे करके, जो है, आपके emotions बढ़ेंगे, आपकी willpower बढ़ेंगी, आपने strong बनेंगे, और रिस्तों में सुधार देखने को मिलेगा, रिस्ते में luxury, prosperity, सुक्सिमरिदी, खुशाले, सारे चीज़े वापस से आएंगी, जो आप चाहते हैं, आपको कोशिश करने की जुरूरत है, हिम्मत नहीं हारने हैं, तो आज के लिए इतना ही, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं, अगर वीडियो सही लगती हैं, अच्छी लगती हैं, तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करना ना बूलें, इससे मॉटिवेशन मिलता है, हेल्प मिलती है, वीडियो बनाने में मदद मिलती है, तो फिर जल्दी मिलती हैं, एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हैपी रहें, खुछ रहें, नमस्टे, थैंक यू तो मच,